दोस्तों, हमारे आसपास अनेक प्रकार के microorganism या फिर सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। इन सूक्ष्म जीवों में से दोस्तों कुछ सूक्ष्म जीव ऐसे होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए फ़ायदेमंद होते हैं और कुछ ऐसे सूक्ष्म जीव होते हैं जिनकी वजह से हमारी बॉडी में अनेक प्रकार की बीमारियां उत्पन्न होती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी प्रकार के सूक्ष्म जीवों के बारे में ही जानेंगे। दोस्तों, हमारा पहला जो सूक्ष्म जीव है वो है आपका वायरस, जिसे हम हिंदी में विषाणु कहते हैं। दोस्तों, ये जो वायरस शब्द होता है इससे तो आप भली भांति परिचित होंगे, क्योंकि एक वायरस अभी जो चल रहा है उसकी वजह से काफ़ी सारे लोगों की जानें भी जा चुकी है। दोस्तों, ये जो वायरस होते हैं ये हमेशा परपोषी होते हैं, या कहे दोस्तों ये अपने भोजन के लिए अन्य जीवों के ऊपर आश्रित होते हैं या निर्भर होते हैं। दोस्तों, ये जो वायरस या विषाणु होते हैं वो जिस परपोषी जीव के ऊपर आश्रित होते हैं, जैसे कि दोस्तों Bacteria या जीवाणु, एनिमल यानी कि जंतु जिसमें हम मनुष्य भी आते हैं, और पौधे। ये वायरस दोस्तों उन जीवों की कोशिकाओं या फिर सेल्स में वृद्धि करते हैं। दोस्तों, इस वायरस से जो उत्पन्न होने वाली बीमारियां हैं वो है आपका Influenza, जुकाम और खांसी। कुछ विशेष बीमारियां जैसे कि Polio और खसरा भी दोस्तों विषाणु या वायरस के द्वारा ही उत्पन्न होते हैं। दोस्तों, डाइसेंट्री या अतिसार एवं मलेरिया दोस्तों प्रोटोजोआ नामक सूक्ष्म जीव से होने वाली बीमारियां हैं। दोस्तों, इन सूक्ष्म जीवों की वजह से हमें कई प्रकार के नुकसान तो झेलने पड़ते ही हैं, पर इसके अलावा दोस्तों कई प्रकार के हमें फ़ायदे भी होते हैं। जैसे कि दोस्तों कुछ विशेष प्रकार के कचरे, जैसे कि दोस्तों फलों एवं सब्जियों के छिलके, जानवरों से निकलने वाले अवशेष, मनुष्य का मल, ये दोस्तों ज़मीन में पाए जाने वाले इन सूक्ष्म जीवों के द्वारा सड़ा दिए जाते हैं, जिससे कि हमारा पर्यावरण साफ सुथरा बना रहता है। दोस्तों, ये जो सड़ाने का काम किया जाता है ये Bacteria के द्वारा किया जाता है और उससे जो सड़ाने से जो पदार्थ बनता है वो बिल्कुल भी किसी को हानि नहीं पहुंचाती है। दोस्तों, जीवाणुओं या Bacteria का उपयोग दवाइयाँ जो हमारी जान बचाती है उसे बनाने के लिए भी किया जाता है। इसके साथ ही दोस्तों जीवाणुओं का उपयोग कृषि में मृदा यानी कि मिट्टी की जो उर्वरा शक्ति होती है, उसकी उत्पादन शक्ति होती है, उसे बढ़ाने के लिए भी उसमें जैविक खाद मिला करके किया जाता है, जिससे कि दोस्तों फसलों में जो पौधे होते हैं उनमें नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है।
यानी कि दोस्तों पौधों की जड़ों में जो नाइट्रोजन होती है वो फिक्स हो जाती है। फिर इसका उपयोग पौधों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण हेतु भोजन निर्माण में किया जाता है। दोस्तों शायद आपको पता होगा कि दूध को दही बनाने के लिए उसमें दही की थोड़ी सी मात्रा मिला दी जाती है, क्योंकि दोस्तों दही में लैक्टोबैसिलस नाम का एक जीवाणु यानी कि Bacteria पाया जाता है जो दूध को दही में परिवर्तित कर देता है। क्योंकि दोस्तों ये जो लैक्टोबैसिलस नाम के जीवाणु होते हैं वो दूध में वृद्धि करने लगते हैं, जिससे कि दूध जो होता है वो दही में परिवर्तित हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों जीवाणु का उपयोग पनीर, अचार एवं अनेक प्रकार की खाद्य सामग्रियां बनाने में किया जाता है। दोस्तों Sooji यानी कि रवा तथा bhature बनाने के लिए जो महत्वपूर्ण पदार्थ उपयोग में लाया जाता है वो है दोस्तों आपका दही, जो कि जीवाणुओं के द्वारा निर्मित होता है। इसके अलावा दोस्तों शुगर को अल्कोहल में परिवर्तित करने के लिए भी यीस्ट नामक सूक्ष्म जीव का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये थी सूक्ष्म जीवों से संबंधित एक छोटी सी जानकारी। वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए। मैं मिलता हूं दोस्तों ऐसी ही एक नई एजुकेशनल और लर्निंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।